नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। ये आर्टिकल लिखा गया है हैप्पीमोन जैकब के द्वारा। देखो, हाल ही में यूएसए और तालिबान के बीच एक पीस डील साइन हुई ताकि अफगानिस्तान में शांति इस्टेब्लिश की जा सके। बट इस पीस डील से अफगानिस्तान में इंस्टेबिलिटी जो है वो और ज़्यादा इंक्रीज होगी, वायलेंस जो है वो और ज़्यादा बढ़ेगा अफगानिस्तान में। ये डील देखो इंडिया के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक है। इस डील से इंडिया की नेशनल सिक्योरिटी को चोट पहुंच सकती है। आर्टिकल में आगे हम डिस्कस करेंगे कैसे इंडिया की नेशनल सिक्योरिटी के अगेंस्ट है ये डील। बट देखो, एक बात यहाँ पर जरूर कहने लायक है, इस डील की जो टर्म्स हैं या फिर जिस तरीके से ये डील नेगोशिएट की गई, जिस कंटेक्स्ट में ये डील नेगोशिएट की गई, सब एक और इशारा करती हैं कि इस डील का मकसद अफगानिस्तान में वायलेंस को ख़त्म करना नहीं है। बस इस डील का एक मकसद है कैसे न कैसे यूएसए अपना फेस सेव करके अपनी फोर्सेस को अफगानिस्तान से लेकर जाएं और ट्रंप यूएसए में राष्ट्रपति चुनाव से पहले जनता को यह दिखा सकें, देखो मैंने वादा किया था 2016 के इलेक्शन से पहले कि अफगानिस्तान से मैं यूएसए की फोर्सेस को वापस लेके आऊंगा और मैंने इस संदर्भ में डील साइन कर दी है। इसी का नतीजा था कि डील साइन होने के 24 घंटे के अंदर अंदर वायलेंस फिर से स्टार्ट हो गया अफगानिस्तान में और अफगान सरकार और तालिबान के बीच डिफरेंसेस पैदा हो गए डील के प्रोविजंस को लेके। याद कीजिए हमने एक प्रोविजन डिस्कस किया था डील के अंदर। तालिबान का यह मानना है, डील के अंदर यह नेगोशिएट हुआ है कि अफगानिस्तान की सरकार 5000 तालिबान मिलिटेंट्स को छोड़ेगी और बदले में हम 1000 अफगान सोल्जर्स को रिहा करेंगे। बट अफगान सरकार ने कहा ऐसे कोई प्रोविजन पर सहमति नहीं बनी है। जब ये डील नेगोशिएट हुई, यूएसए की पोजीशन अफगानिस्तान में काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो चुकी थी, तालिबान की पोजीशन काफ़ी ज़्यादा मजबूत हो चुकी है। जब से यूएसए का इंटरवेंशन हुआ है अफगानिस्तान में 2001 से, तब से लेके अभी तक तालिबान अपनी स्ट्रॉन्गेस्ट पोजीशन में है। ऑलमोस्ट 40 से 50 परसेंट एरिया है अफगानिस्तान का जहां पर तालिबान की डोमिनेंस है। और देखो अफगान सरकार वो तो सिर्फ मूक दर्शक बनकर देख रही थी जब डील साइन हो रही थी यूएसए और तालिबान के बीच। अफगान सरकार का कोई रोल नहीं रहा इस पीस डील में। इसके बाद आर्टिकल में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बोली जाती है। देखो उन्नीस सौ छियानवे से पहले और उन्नीस सौ छियानवे के बाद जब तालिबान सत्ता में आ चुका था, तालिबान ने अफगानिस्तान की सत्ता पर कब्जा किया उन्नीस सौ छियानवे में और 2001 तक ये रूल चलता रहा, जब तक कि यूएसए ने अफगानिस्तान में इंटरवेंशन नहीं किया था। तो तालिबान के रूल के दौरान वहां पर एक नॉर्दर्न अलायंस, जो काफ़ी सारे एक्टर्स का अलायंस था जो कि तालिबान के अगेंस्ट थे, ये नॉर्दर्न अलायंस अफगानिस्तान में लगातार कोशिश कर रहा था कि तालिबान को सत्ता से किसी न किसी प्रकार से हटा दिया जाए। नॉर्दर्न अलायंस को काफ़ी सारे देशों के द्वारा उस समय सपोर्ट किया जा रहा था तालिबान के against. For example India, Iran, Russia, ये सब नॉर्दर्न अलायंस को सपोर्ट कर रहे थे और चाहते थे कि नॉर्दर्न अलायंस तालिबान को सत्ता से बेदखल करके वहां पर सत्ता में काबिज हो जाए। उस समय देखो तालिबान को बहुत कम देशों का समर्थन हासिल था, जैसे पाकिस्तान, सऊदी अरेबिया, यूएई, सिर्फ ये दो तीन देश तालिबान को सपोर्ट करते थे। ज़्यादातर जो बड़ी पावर्स थी वो या तो रिलेक्टेंटली यानी ना चाहते हुए तालिबान को टॉलरेट कर रहे थे, अदरवाइज वो तालिबान को बिल्कुल पसंद नहीं करते थे। लेकिन आज सिचुएशन पूरी तरह से चेंज हो चुकी है। जिस प्रकार से यूएसए ने तालिबान के साथ डील साइन की है, यूएसए ने तालिबान को एक प्रकार से लेजिटिमाइज कर दिया है। देखो तालिबान का इतना बड़ा ऑफिसर, इतना बड़ा अधिकारी न्यूयॉर्क टाइम्स में आर्टिकल लिखता है, उस पर्सन के खिलाफ इनाम है इतना बड़ा, फिर भी वो न्यूयॉर्क टाइम्स में आर्टिकल लिखता है। तो सोच के देखिए किस कदर एक वायलेंट आउटफिट को लेजिटिमाइज यूएसए के द्वारा किया जा चुका है। और ना सिर्फ यूएसए बल्कि ऑलमोस्ट सभी देश, फॉर एग्जांपल रशिया, ईरान और चाइना, ये सब देखो ऐसे देश हैं जिनके स्टेक्स इन्वॉल्व हैं अफगानिस्तान में, क्योंकि अफगानिस्तान में रिसोर्सेज काफ़ी हैं, अफगानिस्तान की मैप में पोजीशन काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेटेजिक है। इसके अलावा अफगानिस्तान की वजह से चाइना, रशिया, ईरान, इन देशों में जो इस्लामिक फंडामेंटलिज्म है वो इंक्रीज हो सकता है। इसलिए अफगानिस्तान में रूलर्स के साथ अच्छे संबंध होना जरूरी है इन देशों के, for example Russia, China, Iran. इसलिए आज के समय में ये जो देश हैं वो डायरेक्टली इनडायरेक्टली किसी न किसी रीजन की वजह से तालिबान के साथ अच्छे रिलेशन मेंटेन कर रहे हैं। समझ गए? मतलब पॉइंट ये है, उन्नीस सौ छियानवे से लेकर 2001 के बीच तालिबान को सपोर्ट करने वाले बहुत कम देश थे, लेकिन आज ज़्यादातर देश डायरेक्टली इनडायरेक्टली तालिबान के साथ अच्छे रिलेशन मेंटेन कर रहे हैं, लेकिन अफगान सरकार को कोई सपोर्ट करता दिखाई नहीं दे रहा है। तालिबान ने भी देखो पिछले कुछ समय में बहुत कुछ सीखा है, कैसे बड़े पावर से हैंडल करना है, कैसे बैलेंस ऑफ पावर का फायदा उठाना है। तो इसी वजह से तालिबान भी अपने पत्ते बहुत ही टैक्टफुली अभी फिलहाल खेल रहा है। लेकिन एक देश जिसको सबसे ज्यादा नुकसान हो रहा है इस पूरी सिचुएशन से, वो है इंडिया। हम देखो घाटे में हैं, नुकसान में हैं इस डील की वजह से। देखो जब पहले तालिबान का रूल था उन्नीस सौ छियानवे से लेके 2001 के बीच, उस समय तो तालिबान और इंडिया के बीच रिलेशन बिल्कुल भी अच्छे नहीं थे, क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया तालिबान के विरुद्ध नॉर्दर्न अलायंस की मदद की जा रही थी इंडिया के द्वारा। इवन हमारा विमान अपहरण करके ले जाया गया था अफगानिस्तान की धरती पर। अगर हमारे अच्छे रिलेशन होते तालिबान के साथ तो ऐसा मुमकिन नहीं होता। बट आज वैसी सिचुएशन तो नहीं है। मतलब जितनी कड़वाहट इंडिया और तालिबान के बीच उन्नीस सौ छियानवे से लेकर 2001 के बीच थी, उतनी कड़वाहट आज तालिबान और इंडिया के बीच नहीं है। बट देखो फिर भी हमने इस पूरी सिचुएशन में अफगान गवर्नमेंट का साथ ज्यादा दिया है। सिंपल भाषा में बात करें, हमने सारे स्टेक्स, अपने सारे पत्ते अशरफ घनी की गवर्नमेंट के ऊपर लगा दिए हैं, जबकि तालिबान के साथ भी हमें अच्छे खासे रिलेशन मेंटेन करने चाहिए थे, ये सोच रखते हुए कि कल को तालिबान भी सत्ता में आ सकता है। हमने जो पोजीशन अपनाई है वो मोरल वैल्यूज पर आधारित है, जैसे कि हम एक्सट्रीमिस्ट से डील नहीं करेंगे, हम अफगानिस्तान में इलेक्टेड गवर्नमेंट को नाराज नहीं करना चाहते थे। बट देखो ये जो अप्रोच है ना मोरलिस्टिक एटीट्यूड वाली, ये अप्रोच आज के समय में उचित नहीं है, ये सेल्फ डिफीटिंग पोजीशन है। इवन पाकिस्तान से डील करते वक्त भी कुछ एक्सपर्ट्स जब ये सलाह देते हैं कि इंडिया को पाकिस्तान की आर्मी से डील करना चाहिए तो हम नहीं करते। हमारा ये तर्क होता है कि हम सिर्फ पाकिस्तान में इलेक्टेड गवर्नमेंट से बात करेंगे, पाकिस्तान की आर्मी से बात नहीं करेंगे। आर्टिकल में कहा जाता है देखो सभी स्टेट्स एक जैसे नहीं हैं, मतलब आइडियली जैसा होना चाहिए कि इलेक्टेड गवर्नमेंट सभी प्रकार के फैसले ले किसी देश में, हर देश में ऐसा नहीं होता है, अलग-अलग देशों में पावर जो है कहीं और भी लाई करती है। जैसे अफगानिस्तान में ज़्यादा संभावना फिलहाल यही है कि तालिबान सत्ता पर काबिज हो जाएगा, तो हमें इस संभावना को देखते हुए अपने पत्ते बिछाने चाहिए अफगानिस्तान में। अभी देखो सिचुएशन ऐसी है कि इस पूरे रीजन में कोई भी ऐसा देश नहीं है जिसकी सोच इंडिया से कन्वर्ज होती हो अफगानिस्तान के इशू पर। आप चाइना की बात कर लीजिए, यूएसए की फोर्सेस अफगानिस्तान से जाने के बाद सबसे ज़्यादा जो फायदा होगा वो चाइना को होगा। चाइना का इन्फ्लुएंस बढ़ेगा। चाइना के तालिबान के साथ भी ठीक रिलेशंस हैं, मतलब चाइना तालिबान के विरुद्ध नहीं है इतना ज़्यादा। यूएसए के अफगानिस्तान से जाने के बाद अफगानिस्तान में चाइना का जो दबदबा है वो बढ़ेगा। पाकिस्तान की बात कर लीजिए, पाकिस्तान तो बिल्कुल भी नहीं चाहता इंडिया की किसी प्रकार की कोई प्रेजेंस हो अफगानिस्तान के अंदर, और तालिबान अगर सत्ता में आ जाता है तो ऐसा कहा जाता है कि तालिबान जो है वो पाकिस्तान की कठपुतली है। लेकिन देखो, तालिबान भी अब पैसे पहले जैसा तालिबान नहीं रहा कि वो पाकिस्तान के इशारों पर काम करेगा, लेकिन फिर भी पाकिस्तान का इन्फ्लुएंस बढ़ेगा अफगानिस्तान में अगर तालिबान सत्ता में अफगानिस्तान में आ जाता है। ईरान की बात कर लीजिए, देखो नॉर्दर्न अलायंस को ईरान और इंडिया ने मिलकर सपोर्ट किया था उन्नीस सौ छियानवे से लेकर 2001 के बीच, बट इंडिया और ईरान के रिलेशंस भी पिछले कुछ समय में प्रभावित हुए हैं। ईरान को ऐसा लगता है इंडिया जो है वो यूएसए के साथ मिलकर काम करता है, यूएसए की बात मानता है, और ईरान के उस समय तालिबान के साथ अच्छे रिलेशन नहीं हुआ करते थे, लेकिन आज ईरान भी तालिबान के साथ अच्छे रिलेशन मेंटेन करने का इच्छुक है। रशिया की बात की जाती है, देखो पहले हमारे रिलेशंस रशिया के साथ अच्छे थे, बट आज रशिया हमारा एक फ्रेंड तो है, लेकिन पहले जिस प्रकार की दोस्ती हुआ करती थी 1971 में दोनों देशों के बीच एक फ्रेंडशिप ट्रीटी साइन हुई, ऐसी कोई दोस्ती आज के समय में नहीं है। कहने का मतलब यही है, अफगानिस्तान के इशू पर आस पड़ोस के ये सभी जो देश हैं, जो इंपॉर्टेंट पावर्स हैं, इनके साथ हमारे फिलहाल आइडियाज मैच नहीं हो रहे हैं। और सो कॉल्ड हमारा सबसे इंपॉर्टेंट जो मित्र था अफगानिस्तान के इशू पर यूएसए, वो अफगानिस्तान को छोड़कर जा रहा है। तो वही बात फिर से बोली जाती है, सबसे ज़्यादा जो नुकसान होगा यूएसए का अफगानिस्तान को छोड़कर जाने से वो इंडिया को होगा। दो और भी पॉइंट्स हैं इंडिया को कैसे नुकसान होगा। देखो वैसे अगर तालिबान अफगानिस्तान की सत्ता पर काबिज हो जाता है तो कश्मीर पर डायरेक्टली कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। हालात अलग हैं पूरी तरह से कश्मीर में और अफगानिस्तान में। अफगानिस्तान से बहुत सारे मिलिटेंट्स आए थे 1990s में कश्मीर में, उस समय काफ़ी ज़्यादा इंस्टेबिलिटी थी, लेकिन आज तो कश्मीर में सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव्ड है और रिलेटिवली बहुत ज़्यादा पीस है। बट देखो इनडायरेक्टली इंपैक्ट होगा। इनडायरेक्टली कैसे इंपैक्ट होगा? कश्मीर में जो एलियनेटेड यूथ है उनको ये लगेगा अगर अफगानिस्तान में तालिबान यूएसए जैसी सुपर पावर को हरा सकता है, वापस जाने को मजबूर कर सकता है, तो फिर हम इंडियन फोर्सेस को हरा सकते हैं। ऐसा कुछ एलियनेटेड यूथ सोच सकते हैं। देखो, बात यह है कि इंडियन फोर्सेस को नहीं हराया जा सकता कश्मीर में, बट ये जो सोच है ना कि तालिबान ने यूएसए को मजबूर कर दिया जाने के लिए, हम भी इंडियन फोर्सेस को मजबूर कर सकते हैं, ये सोच वायलेंस लेके आ सकता है। कुछ यूथ इस सोच की वजह से हथियार उठा सकते हैं। ये इंडिया के हित में बिल्कुल ठीक नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट, देखो विभिन्न देशों का अभी ये भी मानना है, खास करके यूएसए का, कि पाकिस्तान की असिस्टेंस के बिना ये डील सफल हो ही नहीं सकती है। तो पाकिस्तान की जो यूटिलिटी है वो और ज़्यादा इंक्रीज होगी यूएसए समेत दूसरी पावर्स के लिए। तो ऐसी सिचुएशन का फायदा उठा के बार बार पाकिस्तान कश्मीर इशू को इंटरनेशनलाइज करने की कोशिश कर सकता है। इसके बाद एक पॉइंट ये बोला जाता है जो वैसे इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। इंडिया ने तालिबान और यूएसए के बीच जो डील साइन हुई उसके ऊपर अपना पक्ष जब रखा ऑफिशियल स्टेटमेंट की सहायता से सहायता से तो उसमें यह बताया कि इंडिया का बॉर्डर टच होता है अफगानिस्तान के साथ, वैसे होता भी है, लेकिन ये जो एरिया है कश्मीर का ये अभी पाकिस्तान के अंडर आता है। तो राइटर का ये मानना है कि इससे जो सुलह होने के आसार हैं, शांति इस्टाब्लिश होने के आसार हैं इंडिया और पाकिस्तान के बीच या फिर इंडिया और चाइना के बीच, वो और ज़्यादा कम हो जाते हैं, क्योंकि उन देशों को लगता है कि इंडिया का जो रवैया है वो एग्रेसिव है। लास्ट में देखो, एक कॉमन नुकसान की बात की जाती है कि तालिबान जो कि एक रिलीजियस फंडामेंटलिस्ट ग्रुप है, रिलीजियस फंडामेंटलिस्ट ग्रुप वो होते हैं जिनका ये बिलीफ होता है कि पवित्र रिलीजियस टेक्स्ट या फिर पर्टिकुलर रिलीजियस लीडर की जो टीचिंग्स हैं उनकी एब्सोल्यूट अथॉरिटी होनी चाहिए। ये होते हैं रिलीजियस फंडामेंटलिस्ट। तालिबान भी शरिया इस्टाब्लिश करना चाहता है। देखो, ऐसे वायलेंट आउटफिट को लेजिटिमेसी प्रोवाइड करके यूएसए ने ठीक नहीं किया है। कल को देखो और भी वायलेंट जो आउटफिट हैं तालिबान जैसे, वो भी कोशिश कर सकते हैं कि हम भी प्रयास करते रहें, तालिबान जैसे हमें भी लेजिटिमेसी मिल जाएगी, हम भी सत्ता में आ सकते हैं। तो इससे इस पूरे रीजन में, खास करके वेस्ट एशिया में, तालिबान जैसे और भी जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, मिलिटेंट ग्रुप्स हैं, वो अपना सर उठा सकते हैं और ज़्यादा इंस्टेबिलिटी इस पूरे रीजन में आ सकती है, क्योंकि तालिबान की डील उनके लिए एक एंकरेजमेंट का काम करेगी। ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया, क्या नुकसान होगा इंडिया को यूएस तालिबान डील से।
इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.